नमस्ते सभी लोगों को मेरा उत्राखन सरकार से निवेदने की मैं उत्राखन चंपाउस से तैनक्पूर का रहने वाला हूँ मैं हम लोग अभी गुजरातना फसे हुए हैं राजकोट में मेरा तेरवन्दर सिंग मुख्यमंदी जी से निवेदने की हम यहां लोगडाउन में फसे हुए हैं तो हमें घर लजाने की बहुत किरपा करें और हमें सभी हमारे विधाये जी से निवेदने हैं खटीमा पुशकर चिंग धामी जी चंपाव गयतोडी जी से और धर्चुला हरी धामी जी से और कि तो अगर चंद्रा प्रगाज पंते जी से निवेदन है कि हमें कैसे भी हमें गाड़ी विजवा के हमारा घर में घर पचा दीजिए हम यहां गुजरात राजकोट में है यहां केस पचाफ से अपर पहुंच गया है यहां लोगड़ाँ पूरा बंद कर दिया है और हम भूडल में जौब करते है हमारा रोम से अलधा चाना बहुत दूर है Zeus पुला लीजिए और कुरंटायन में हमें डाल दीजिए हमारे घर वाले परेशान है और हम पैदल भी नहीं आ सकते हैं पैदल अगर हम अगर तीन लड़के आ रहे थे तो उन्हें पुलिस पकड़ के उनको जेल कर दिया इसलिए पैदल भी नहीं है यह लाखते हैं हम तो दिते पैदला की कोछिस कर रहे थे अमें उत्रकार सरकार से निवेदन हैं कि हम वह प्रिशानी से मुख्या मंत्री से अनुर्द हैं कि हम अपनी घर पचा दीजिए हमारे महाँ बहुत चिंदा कर रहे हैं हम लोग सब घर से हैं हम लोग यहां परिसान हो रहे हैं और मुख्यमंदिय के निविद्ण है कि अपने अपने घर पहुंच के करुण देन कर दिया उन लोगों को सरकार ने को भी हमारे कोई सुनी रहे इसलिए मैं मुख्यमंतिर करुंदर सिंग राओजी से आज जोड़के चीह निबीचि नीबितन है कि हमें कैसे भी घर पचानी ही का विदा करें जीवर्य झी विदायो उन्से रमारे हमारी साहिता करें हम अम भीमारे जए तो यह मं तुम धाल गया है। से दो कुछे करते और तक बिस्वा करता है। वाई लोग कोई चंपाथ कोई खटीवासे हैं और लोग सब लोग है कम से कम 200 लोग फसे हुए हर जगे के ऐसे हम अलगर रूम इतने रूम में रहते हैं हमारा रूम में इतने लोग हैं कैसे अंगे निकाल सकते हैं किसको निकाल सकते हैं इसलिए हमें बहुत सब्सक्राइब रहते हैं इसक्राइब करें कि